आप सभी को Exam NaNo यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज के इस सेशन में हम लोग टॉप एमसीक्यू क्वेश्चंस को देखेंगे जो आपके आने वाला एग्जाम में पेपर थर्ड के सेक्शन में आपको हेल्प करेगी। आज का क्लास नंबर 66 है और चलिए आज की सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं। आज की सेशन का जो पहला क्वेश्चन है वो है आपका कि राज्य की कार्यकारी शक्ति डैश में निहित है। ये क्वेश्चन आपका पॉलिटी से लिया गया है और ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कैटेगरी का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर आपको आना ही चाहिए। इसमें पूछा जा रहा है कि जो स्टेट होती है, स्टेट का जो एग्जीक्यूटिव पावर है वो किसके पास वेस्टेड होती है, यानी किसके पास एग्जीक्यूटिव पावर पावर निहित होती है। तो राज्यपाल, मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री या उपराष्ट्रपति। जैसे कि यहाँ स्टेट की बात हो रही है तो यहाँ पर आप सीधे से प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति ये दोनों ऑप्शन को आप एलिमिनेट कर सकते हैं अगर आपको इसका कॉन्सेप्ट नहीं मालूम है, क्योंकि स्टेट सेंटर से रिलेटेड होती है आपका प्राइम मिनिस्टर और वाइस प्रेसिडेंट। स्टेट से जो रिलेटेड होती है वो आपका हो गया गवर्नर और चीफ मिनिस्टर। यहाँ पर एग्जीक्यूटिव पावर की बात किया गया है तो एग्जीक्यूटिव पावर जो है वो आपका राज्यपाल में निहित होती है, यानी कि गवर्नर के अंदर अंतर्गत आपका एग्जीक्यूटिव पावर जो है वो वेस्टेड होती है। तो ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया कि स्टेट का एग्जीक्यूटिव पावर, राज्य का जो कार्यकारी शक्ति है वो राज्यपाल में निहित होती है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ये आपका खेल खिलाड़ी से क्वेश्चन है। खेल खिलाड़ी से आपका एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा और करंट से भी जुड़ा हुआ क्वेश्चन है ये एक प्रकार से कि हिमा दास जो है इनमें से किस खेल स्पर्धा से जुड़ी हुई है। Hima Das is associated with with which sport, कौन सा स्पोर्ट से हिमा दास का नाम जुड़ा हुआ है। तो हिमा दास का जो नाम जुड़ा हुआ वो कौन सा कौन सा खेल से, एथलेटिक्स यानी कि दौड़ से, दौड़ खेल स्पर्धा से जुड़ी हुई है हिमा दास का नाम। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये क्लियर हो गया, आपको याद रखना है हिमा दास किससे जुड़ा हुआ, कौन सा स्पोर्ट्स से जुड़ा हुआ है, एथलेटिक्स से जुड़ा हुआ है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ये भी आपका पॉलिटी से लिया गया और ये क्वेश्चन भी आपका एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है। यहाँ आपसे पूछा जा रहा है कि संविधान सभा में किसने उद्देश्य प्रस्ताव की पुनः स्थापित किया, यानी जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन है उसको कंस्टिट्यूएंट कंस्टिट्यूएंट असेंबली में किसने इंट्रोड्यूस किया, यानी किसने उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान में इंट्रोड्यूस किया यानी कि परिचय कराया। Mahatma Gandhi, J L Nehru, B R Ambedkar या राजेंद्र प्रसाद। तो उद्देश्य प्रस्ताव को जो संविधान सभा में इंट्रोड्यूस किया गया था जे एल नेहरू के द्वारा किया गया था। अगर आपसे डेट पूछ लिया जाए कि कब किया गया था, किस दिन को ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन जो है कंस्टिट्यूएंट असेंबली में दायर किया गया था, तो वो डेट आपका हो जाएगा थर्टीन ऑफ दिसंबर 1946। तेरह दिसंबर 1946 को जो है आपका उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान सभा में इंट्रोड्यूस किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि बाबर का ज्येष्ठ पुत्र कौन था। ये आपका हिस्ट्री से क्वेश्चन है और इससे पहले जितने भी सेशंस लिए थे उससे आपको पता होना चाहिए कि बाबर का ज्येष्ठ पुत्र का नाम क्या है। एक सेशन में हम लोग कंप्लीट मुगल साम्राज्य के बारे में बात किए थे, तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है कि बाबर का एल्डेस्ट सन यानी बाबर का ज्येष्ठ पुत्र का नाम क्या है। साथ ही मुगल साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी, ये भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर देना है कि भारत में मुगल साम्राज्य की स्थापना कौन सी सन में हुई थी, कौन सा ईयर में हुई थी, ये कमेंट बॉक्स में आंसर देना आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग बात करेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि भारत में तीसरा सबसे बड़ा नागरिक सम्मान कौन सा है। भारत में थर्ड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है? पद्म विभूषण, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, ये तो फिल्म से जुड़ा हुआ है, अर्जुन पुरस्कार जो कि खेल से जुड़ा हुआ है, और पद्म भूषण। तो कौन सा सिविलियन यानी कि नागरिक सम्मान सबसे बड़ा तीसरा, यहाँ पर आप ध्यान देंगे कि थर्ड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर कौन सा है। तो थर्ड हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जो है वो कौन सा आपका पद्म भूषण है। Padma Bhushan third highest civilian civilian honour है इंडिया में। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे। जो भी लोग सेशन को देख रहे हैं सेशन को लाइक कीजिएगा, लाइक से ही मोटिवेशन मिलता है और ज़्यादा से ज़्यादा सेशन अपलोड करने को, साथ ही सेशन को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कीजिएगा। क्वेश्चन पूछा जा रहा है यहाँ पर यूनिफॉर्म सिविल कोड से क्वेश्चन है कि समान नागरिक संहिता का भारत के संविधान के किस भाग में उल्लेख है, यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का जो उल्लेख है वो आर्टिकल 44 में किया गया। अगर आपको या ये इंफॉर्मेशन भी आपको पता होनी चाहिए कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो आर्टिकल 44 में इसके बारे में बात किया गया है। तो कौन सा भाग में ये पूछा गया, संविधान के किस भाग में इसका उल्लेख है या इसका चर्चा है, कौन सा पार्ट में? तो समान नागरिक संहिता जो है पार्ट 4 में इसका उल्लेख है। कौन सा? भारतीय संविधान का जो पार्ट 4 है उसमें आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में मेंशन है, उसके बारे में चर्चा है। और कौन सा आर्टिकल अगर आपसे पूछा जाए तो आर्टिकल 44, जिसमें हम लोग जो भाग 4 किससे संबंधित है, राज्य के नीति निदेशक तत्वों से संबंधित है, और उसी में आपका यूसीसी का जो है मेंशन है। तो ये आपका करंट टॉपिक में भी बहुत ही ज्यादा हाईलाइटेड है। तो ये क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है एग्जाम में कि यूनिफॉर्म सिविल कोड का मेंशन कौन सा पार्ट में है, कौन सा आर्टिकल से रिलेटेड है। पार्ट अगर पूछा जाए तो पार्ट 4 से रिलेटेड है, आर्टिकल पूछा जाए तो आर्टिकल 44 में इसके बारे में चर्चा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि which river is also known as sorrow of Bihar, Bihar का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बिहार का शोक जो है आपका कोसी नदी को, सोरो ऑफ बिहार कोसी नदी को कहा जाता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आपको बताना है कि बंगाल का शोक, सोरो ऑफ बंगाल किस नदी को कहा जाता है। आपको क्या बताना है, सोरो ऑफ बंगाल, बंगाल का जो सोरो है वो किस रिवर को हम लोग बंगाल की शोक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के आगे बढ़ेंगे हम लोग और नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है इनमें से किसने 19वीं सदी में विधवा पुनर्विवाह की वकालत की, यानी कि विडो रीमैरिज का जो प्रस्ताव है किसने पहली बार इसके बारे में चर्चा किया? पहले इसको कानून सम्मत नहीं माना जाता था या धर्म सम्मत नहीं माना जाता था, बट नाइनटीन सेंचुरी में उन्नीसवीं सदी में एक महान आदमी जिनका नाम है ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा इसके बारे में मुहिम छेड़ा गया कि जो भी कम उम्र में विधवा हो जाते हैं उनका जो है पुनर्विवाह होनी चाहिए, रीमैरिज होना चाहिए, विडो का रीमैरिज होना चाहिए। तो इसके बारे में सबसे पहली बार जो वकालत करने वाले थे कौन थे? ईश्वर चंद्र विद्यासागर। इसका वकालत सर्वप्रथम नाइनटीन सेंचुरी में किए, जिसके कारण उनको बहुत सारा जो है उस टाइम के जो रीति रिवाज था उसके अकॉर्डिंग बहिष्कार झेलना पड़ा, बहुत सारे विवादों में आना पड़ा, बट लास्ट तक इसको कानून सम्मत बना दिया गया। और ये ईश्वर चंद्र विद्यासागर के ही महान परिश्रम और महान प्रयास के बल से ही भारत में जो है फिर से विधवा पुनर्विवाह होना स्टार्ट हुआ। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि इनमें से किसने poverty and the un-British rule in India का लेखक है? Poverty and the un-British rule in India नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो ये जो पुस्तक है ये एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, बहुत सारे एग्जाम में इस किताब का जो राइटर है वो पूछा गया है। तो poverty and the un-British rule in India का जो लेखक है वो कौन है? दादा भाई नौरोजी। कौन है? Dada Bhai Naoroji. Option number A इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि पांडवों के शासनकाल में किस शहर को इंद्रप्रस्थ के नाम से जाना जाता था? तो पांडवों का शासनकाल यानी कि द्वापर युग की बात हो रही है, उस टाइम जो इंद्रप्रस्थ नामक एक सिटी था, बहुत ही फेमस सिटी था पांडवों के काल में और आज भी सिचुएटेड है इंडिया में, तो वो कौन सा आधुनिक शहर है, कौन सा आधुनिक शहर को हम लोग इंद्रप्रस्थ के नाम से जानते हैं? तो दिल्ली को जो है इंद्रप्रस्थ के नाम से उस टाइम जाना जाता था, यानी जो दिल्ली है वही इंद्रप्रस्थ है। पांडवों के टाइम में नाम था इंद्रप्रस्थ और हम लोगों के जो टाइम है, आधुनिक जो टाइम है, उस टाइम इसका नाम पड़ गया है क्या? दिल्ली। आगे बढ़ेंगे हम लोग और आगे आपका क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हिंडन नदी इनमें से किस नदी का सहायक नदी है? हिंडन नदी का सहायक नदी के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। तो ये आपको नया नाम सुनने को मिला होगा कि हिंडन कौन सा नदी का ट्रिब्यूटरी है। तो हिंडन जो है आपका जमुना नदी का ट्रिब्यूटरी है। कौन सा नदी का? जमुना नदी। तो ये आपका नया इन्फॉर्मेशन है, इसका आप स्क्रीनशॉट रखेंगे कि हिंडन नदी आपका जमुना नदी का ट्रिब्यूटरी है, जमुना का एक ट्रिब्यूटरी है हिंडन नदी। हम लोग आगे बढ़ेंगे और आगे नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि साल के किस माह में पोंगल त्योहार मनाया जाता है। पोंगल फेस्टिवल बहुत ही फेमस फेस्टिवल है, इसके बारे में हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। और इस क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि किस महीना में इसको मनाया जाता है। पोंगल जो है, जैसे हम लोगों की साइड में मकर संक्रांति मनाया जाता है, उसी टाइप से पोंगल भी मनाया जाता है और वो भी जनवरी महीना में। कौन सा महीना में? जनवरी महीना में। अगर आपको आपको इसका स्पेसिफिक डेट पूछा जाए आपसे कि पोंगल फेस्टिवल किस तारीख को मनाया जाता है, तो फोर्टीन ऑफ जनवरी का, फोर्टीन ऑफ जनवरी को जो है पोंगल फेस्टिवल जनरली मनाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के हम लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है। ये आपका मोस्ट इंपोर्टेंट कैटेगरी का हिस्ट्री का क्वेश्चन है। डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है और कोई भी एग्जाम में पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में। कौन सा सुमेलित नहीं है, मैच कौन सा नहीं है, ये आपसे पूछा गया। जैसे कि हड़प्पा, हड़प्पा सभ्यता की जो खोज किया गया था, हड़प्पा जगह का जो खोज किया गया था वो दयाराम साहनी के द्वारा किया गया था, जो कि एकदम सही मैच है। लोथल अगर पूछा जाए कि लोथल की खोज किसने किया, तो एस आर राव के द्वारा लोथल की खोज किया गया था। ये सारा जो चारों जगह की नाम दिया है, चारों स्थलों का नाम दिया है, ये सारा हड़प्पा कालीन स्थल है। सुरकोटदा का जो खोज किया गया था जेपी जोशी के द्वारा सुरकोटदा का खोज किया गया था। और धोलीवीरा का जो खोज है ये आपका गलत है। अगर आपसे पूछ दिया जाए तो यही वाला गलत आंसर हो जाएगा, कौन सही आंसर हो जाएगा जो सुमेलित नहीं है धोलीवीरा के बारे में। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि धोलीवीरा जो है आज के डेट में कौन सा स्टेट पर सिचुएटेड है, तो आज के डेट में गुजरात शहर में स्टेट है, सिचुएटेड है धोलीवीरा। आगे बढ़ेंगे हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा हड़प हड़प्पन नगर जो है तीन भागों में विभक्त है। तो आपका जो धोलीवीरा शहर है ये तीन भागों में विभक्त है और धोलीवीरा जो है आपका आयतकार फॉर्मेट में पाया गया है। कौन सा फॉर्मेट में? आयतकार फॉर्मेट में पाया गया है। तो धोलीवीरा जो है आपका तीन नगरों में या तीन भागों में विभक्त है। हड़प्पा कालीन एक नगर है धोलीवीरा, जो कि आज के डेट में गुजरात में सिचुएटेड है और ये तीन भाग में क्या डिवाइडेड है। तो आज के सेशन में हम लोग लगभग लगभग 15 क्वेश्चन को डिस्कस किए। इसी टाइप का आपको सेशन मिलते रहेगी। तो आप लोग जो है जो भी नए सेशन में जुड़े होंगे वो लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा। जो भी डाउट वगैरह है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं कि आपका क्या डाउट है, वो सॉल्यूशन लाया जाएगा आपके लिए। और किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए ये भी आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिख सकते हैं कि इस टॉपिक पर जो कॉन्सेप्चुअल वीडियो या एमसीक्यू वीडियो आपको चाहिए तो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो आज के लिए इतना ही, चलिए फिर कल मिलते हैं और तब तक के लिए धन्यवाद और प्रिपरेशन करते रहिएगा।